दोस्तो कैसे हैं आप लोग? आज हम बात करने जा रहे हैं इंडियन आइडल सीजन 10 के विजेता सलमान अली की लाइफ स्टोरी के बारे में अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले वह 13 साल के थे जब उन्होंने 2011 में सारे गामापा लिटल चैम्स नामक गायन रियालिटी शो में भाग लिया था वह इस शो में उप विजेता थे और उसके बाद उन्हें गायन के प्रस्ताव मिलने लगे 2018 में उन्होंने सिंगिंग रियालिटी शो इन्न आइडल में भाग लिया और शो के विजेता बने तो आईए जानते हैं इनके जीवन की पूरी कहानी और इनकी लाइफस्टाइल तो आप इस वीडियो को और तक देखना अगर आप इनके फैन है तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट कर देए आइम फैन ओफ सल्मान अली दोस्तो इनका रियल नाम है सल्मान अली निकनेम सल्मान प्रोफेशन से वो एक सिंगर है 14 जन्वरी 1998 के दिन हर्याना के मेवाद जिले में सल्मान अनी का जनम हुआ था सल्मान अली खान का जनम एक गरीब मुस्लिम परिवार में हुआ था उन्होंने अपनी शुरुवाती पढ़ाई और कॉलेज की पढ़ाई अपने गाउ से करते हुए कॉलेज से ड्रोप आउट हुए थे वह अपने पचपन से ही गाईकी में काफी रूची रखते थे इस कारण पढ़ाई पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए अब बात करते हैं इनकी फिजिकल स्टेटस के बारे में इनकी लंबाई है पाँच फूट चार इंच वजन है पच्पन किलोग्राम बाडी मेजरमेंट है अटिस चोंतिस बारा इनकी आखों का रंग काला है बालों का रंग काला है नेशनेलिटी से यह एक इंडियन है और रिलीजन से मुसलिम है इनके फेवरेट एक्टर सल्मान खान फेवरेट एक्ट्रेस दिपिका पदुकोन फेवरेट सिंगर राहत फते अली कान सुखविंदर सिंग कैलाश खेर पसंदिदा भोजन चिकन बिर्यानी पसंदिदा स्थान गोवा लंडन फॉबिस सिंगेंग अब बात करते हैं इनकी फेमिली के बारे में सल्मान अली के पिता जी का नाम कासिम अली है वह भी गायन करते हैं उनकी माता का नाम परवीन बेगम है उनकी पिछली चार पीड़ी जीवी को पारजन के लिए गायन करती है जिसके कारण गायन करना उन्हें अपने खून से मिला था उनके परिवार मे पाँच भाई भेनों से सल्मान अली सबसे छोटे हैं उनका परिवार बहुत बड़ा है उनके पर्सनल लाइफ के बारे में जान लेते हैं सल्मान अली की अभी तक शादी नहीं हुई है और उनके रिलेशनचिप की भी कोई जानकारी नहीं है उनको अपने काम से अत्यतिक लगाव है और उनका सपना है कि वे पॉलिपुट के टॉप सिंगर बने अब बात करते हैं इनके करियर के बारे में सारे गामा लिटल चैम्स 2011 से सल्मान अली ने अपने करियर की शुरुआत की थी उन्होंने अपनी शुरुआत के साथ ही बहुत अच्छी पहँचान बनाई थी क्योंकि वे सारे गामा पा लिटल चैम्स शो के उप विजेता बने थे 2018 के साल में सल्मान अली इंडियन आइडल 2018 में हिस्सा बने थे उन्होंने इंडियन आइडल का खिताब अपने नाम कर लिया था जब से वे इंडियन आइडल 10 के विजेता बने तब से उन्होंने बॉलिवुड में कई सूपर हेट और बहतरीन सौंग दिये हैं सल्मान सोनी टीवी के सूपरस्टार सिंगर सिंगिंग रियल्टी शो में चाइल्ड मेंटर कैप्टन मेंटर का एक अभिने कर चुके हैं एक दिन सल्मान अली इंडियन आइडल ओडिशन लाइन में खड़े थे और आज वे अब शो के कंटेस्टन को गाइड किया करते हैं सल्मान अली के सिंगिंग करियर शेतर की बात करे तो वैस सुई धागा नाम की फिल्म में गाना गाते हुए उन्होंने बॉलिवुड की फिल्मों में गाने के लिए डेब्यू किया था बाद में सल्मान ने सूनी के शूद चंद्रगुप मौर्या में टाइटल सौंग और विग्न हर्ता गणेश के लिए अपने सुरीली अवाज में गायन किया है सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म और यूट्यूब सभी में उनकी अवाज को बहुत ही पसंद किया चाता है अब जान लेते हैं सल्मान अली के घर के बारे में अभी हाली में सल्मान अली ने मुंबई में घरवालों के लिए एक घर खरीदा है ये घर उनके सपनों का घर है क्योंकि मुंबई जैसे महंगे शेयर में अपना घर होना किसी उपलप्ती से कम नहीं है आईए जान लेते हैं उनके पास कौन सी कार है उनके पास देटसन की एक कार है आईए जानते हैं इनकी इंकम के बारे में कुछ मीडिया रिपोर्ट के मताबएत उनकी नेट वर्थ करीब एक से तीन मिलियन यूएस डॉलर्स है उनकी आई का स्त्रोत सिंगिंग और स्टेट शो से है और दूसरा आई ब्रैंड विग्यापनो और अन्ने से आती है आईए जान लेते हैं उनकी कुछ अनसुनी बाते उन्होंने बहुत कम उमर में संगीत में रूची लेना शुरू कर दिया था और साथ साल की उमर तक उन्होंने अपने परिवार के लिए आज इवी का कमाने के लिए शादियों और जागरणों में प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था 2011 में उन्होंने कैलाश खेर की देख रेक में जी टीवी के सारे गामापा लिटल चैंप्स में भाग लिया और उप विजेता बने उनके परिवार की आर्थिक स्थिती इतनी खराब थी कि वे उन्हें इंडियन आइडल डस्क के दिल्ली ओडीशन में नहीं बेच सकते थे उस समय उनके करीबी दोस्त मनोहर शर्मा ने उनकी आर्थिक मदद की थी 23 दिसंबर 2018 को उन्हें इंडियन आइडल डस्का विजेता घोशित किया गया उन्होंने ट्रॉफी, 25 लाख नगत पुरुसकार और डेटसन कार जीती तो यह थी सल्मान अली की लाइफस्टाइल वीडियो अगर आप सल्मान अली के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में यह जरूर बताएं कि आप अगली वीडियो में किसके लाइफस्टाइल के बारे में जानना चाते हैं अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करते हैं